हेलो बच्चों, तो आज की क्लास में हम लोग Kinematics के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। मैं इस क्लास पार्ट में Kinematics का Introduction आपको बताऊंगा, ये बताऊंगा कि हम लोग Kinematics पढ़ते क्यों हैं, ठीक है, इसकी ज़रूरत क्या है और डेली लाइफ में इसका application कहाँ है, ठीक है। चलो तो शुरू करते हैं Kinematics. तो Kinematics के बारे में अगर मैं बात करूं, सबसे पहले Kinematics में हम इस टॉपिक में कवर क्या-क्या करने वाले हैं। तो हम इस टॉपिक्स में बहुत सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं, जैसे हम लोग बॉडीज़ के मोशन के बारे में कवर करेंगे, ठीक है। हम लोग बॉडीज़ के मोशन के बारे में पढ़ेंगे कि कोई बॉडी किस तरीके का पाथ फॉलो करेगी, ठीक है। वन डायमेंशन की बात करूंगा मैं Kinematics में, मैं टू डायमेंशन की बात करूंगा, ठीक है। यानी कि अगर एक मैं बात करूंगा कि एक कोई बॉडी है जो स्ट्रेट लाइन में मूव कर रही है तो इसका पाथ किस तरीके से होगा, इसका मोशन किस टाइम पर कैसा होगा, या फिर अगर मैंने एक कोई बॉडी को हवा में प्रोजेक्ट किया है तो कितने टाइम बाद ये वापस लैंड करेगी, ठीक है, ये मैक्सिमम हाइट कितने बार जाएगी और ये कितना दूर जा करके लैंड करेगी। हम ऐसे टू डायमेंशन में चीज़ों के बारे में स्टडी करेंगे। और भी हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में स्टडी करेंगे, रिलेटिव मोशन है, ठीक है। अब बात आती है, मैं कोशिश हर जगह ये करूंगा कि आपको बिना कोई फॉर्मूला याद किए हर चीज़ को लॉजिकली हम समझें, ठीक है। हम हर चीज़ को कोशिश करेंगे कि लॉजिकली फील करें और हमें फॉर्मूले कम से कम याद करने पड़े, ठीक है। हर चीज़, और अगर फॉर्मूला आया भी तो हम ये समझेंगे कि उसके फॉर्मूले के पीछे रीज़न क्या है, ठीक है, क्या कोई परेशानी तो नहीं इसमें। तो अब हम बात करते हैं इस Kinematics के बारे में। अब बात आती है सर Kinematics आखिर पढ़ क्यों रहे हैं, इसका प्रैक्टिकल application क्या है, ठीक है। तो मैं एक बहुत सिंपल सा एग्जांपल दे रहा हूं आपको। सपोज करो आपको, मान के चलो इंडिया पाकिस्तान की लड़ाई हो रही है और आपके पास एक, आपको अथॉरिटी दी है एक कोई टैंक को कंट्रोल करने की, ठीक है। तो मान के चलो आपने कोई कैनन को यहाँ पर रखा हुआ है और आपको एनिमी पोस्ट को टारगेट करना है, कहीं कोई पहाड़ी पर जाकर के आपकी कोई एनिमी पोस्ट थी, ठीक है। तो अगर मुझे एनिमी पोस्ट टारगेट करनी है तो मैं किस वेलोसिटी से या किस एंगल पर ये अपने बॉम्ब को फायर करूं सो that ये एनिमी पोस्ट पर जाकर के ही लैंड करे, ठीक है। तो इसकी स्टडी करने के लिए मुझे पहले इस बारे में जानना ज़रूरी है कि इसका पाथ कैसा होगा, ठीक है। तो Kinematics का ऐसे केसेस में प्रैक्टिकल application काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब हम बात करते हैं कि आखिर Kinematics है क्या और किस बारे में, इसके बारे में और समझते हैं। तो Kinematics जिस फिजिक्स की ब्रांच का पार्ट है उसको हम बोलते हैं क्लासिकल मैकेनिक्स। क्लासिकल मैकेनिक्स में बेसिकली हम जो चीज़ के साथ डील करते हैं वो है motion of bodies and their cause. तो हम मोशन के बारे में बात करते हैं और हम किसके बारे में बात करते हैं, उस मोशन को कॉज करने वाले फोर्सेस या और अदर रीजंस के बारे में, ठीक है। तो अब क्लासिकल मैकेनिक्स के बारे में यहाँ पे कुछ पॉइंट्स जरा देखिएगा। हम क्लासिकल मैकेनिक्स में मैक्रोस्कोपिक बॉडीज की बात करते हैं। मैक्रोस्कोपिक बॉडीज यानी कि बड़ी बॉडीज, हम माइक्रोस्कोपिक छोटी बॉडीज की बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो क्लासिकल मैकेनिक्स में हम बड़ी बॉडीज के बारे में बात करेंगे और उनके पीछे के प्रिंसिपल्स के बारे में बात करेंगे। क्लासिकल मैकेनिक्स आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए इलेवेंथ क्लास में अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत ज़्यादा application होता है। और आपको बाकी मैकेनिक्स में, जैसे आप इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आप पढ़ेंगे बाद में, आप और भी जैसे फिजिक्स में पढ़ेंगे, मॉडर्न फिजिक्स पढ़ेंगे, कई जगह आपको क्लासिकल मैकेनिक्स का application दिखाई देगा, ठीक है। तो अब बात करते हैं, सबसे, सबसे पहले क्लासिकल मैकेनिक्स ही डिस्कवर हुआ, तो it is the first branch of physics, ठीक है। Major portion of classical mechanics जो डिस्कवर किया था वो न्यूटन ने डिस्कवर किया था, इसीलिए इसको न्यूटोनियन मैकेनिक्स भी बोलते हैं, न्यूटोनियन मैकेनिक्स, ठीक है। अब बात आती है क्लासिकल मैकेनिक्स का application. जैसे मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले application बताया था, अगर हम और application देखें तो जैसे समझना, क्लासिकल मैकेनिक्स का application हमारी डेली लाइफ में कहाँ है। आपने अगर नोटिस किया होगा तो जब आप कभी किसी पतली लेज पर चले हों तो आपने नोटिस किया होगा कि आप जो है, आप जब मूव करते हैं तो आपके आर्म्स अपने आप चारों तरफ इस तरीके से फैल जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये जो आर्म्स आपके स्प्रेड हो रहे हैं, ये क्या है, ये आर्म्स आपके वेट को बैलेंस कर रहे हैं इस रोप पर, सो that आप कहीं इससे गिर ना जाओ, कहीं इधर या उधर लुढ़क ना जाओ, ठीक है, टॉपल ना कर जाओ। अगर आप अपने हाथ को बैलेंस कर दोगे, आप हाथ को नीचे रख दोगे तो क्या होगा, आपका वेट बैलेंस नहीं हो पाएगा। तो बेसिकली आपके हाथ आपके वेट को इस रोप पर बैलेंस कर रहे हैं, ठीक है। हम एक टर्म के बारे में पढ़ेंगे, सेंटर ऑफ मास। वो सेंटर ऑफ मास क्या है कि ग्रेविटी फोर्स आपका कुछ ऐसा रहे जो सो that इसके सेंटर ऑफ मास से पास हो, ठीक है। इसका जो नॉर्मल रिएक्शन है वो भी सेंटर ऑफ मास से पास हो, सो that आप इसको बैलेंस कर पाओ। अब बात करते हैं सर ये बैलेंस कैसे होता है, तो ये पूरा रेस्पॉन्सिबिलिटी, ये पूरा काम कौन करता है, आपका ह्यूमन ब्रेन। ह्यूमन ब्रेन आपके वेट को इस तरीके से एडजस्ट करता है सो that कहीं ना तो लेफ्ट साइड वेट ज़्यादा हो जाए ना ही राइट साइड। अब ये तो यहाँ तो आपका काम आपका ब्रेन कर रहा है, लेकिन अब सपोज करो आपको एक ऐसी मशीन बनानी थी होती जो कि इस रोप पर चल रही है, ठीक है। अब मैं चाह रहा हूँ कि ये भी टॉपल ना करे, ये भी ना लुढ़के, तो मुझे भी यहाँ पर इस वजह, यहाँ पर भी इसका वेट बैलेंस करना होगा। तो मुझे अब इसका मास इस तरीके से स्टडी करना होगा कि इसका वेट और यहाँ से रोप से लगने वाला फोर्स आपस में बैलेंस हो जाए, ठीक है। इस चीज़ की स्टडी करने के लिए मुझे क्लासिकल मैकेनिक्स को समझना काफ़ी ज़रूरी है।
ठीक है, केवल एक यही एग्जाम्पल नहीं है। सपोज करो आपको एक कोई मान के चलो ऑब्जेक्ट था, इसको फेंकना था, आपने अगर देखा कि भाई ये ऑब्जेक्ट का पाथ कैसा होगा, किस डायरेक्शन पर फेंकूं सो that ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर लैंड करेगा, ठीक है, इन सारी चीज़ों के बारे में भी आपको स्टडी करने के लिए क्लासिकल मैकेनिक्स की ज़रूरत है। या एक और एग्जाम्पल, अगर मान के चलो मैं एक रॉकेट प्रिपेयर कर रहा हूँ तो, और मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये रॉकेट आपका अर्थ से बाहर निकल जाए, तो मुझे अब इस पर लगने वाले फोर्सेस के बारे में पता होना चाहिए। मुझे ये जानना चाहिए कि इस रॉकेट पर एमजी कितना लगेगा, यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगेगा, कितने वेलोसिटी से मैं इसको पीछे इजेक्ट करूं गैसेस को सो that ऊपर इतना फोर्स निकल जाए कि वो अर्थ के ग्रेविटी से बाहर निकल जाए। इन सारी बातों को हम कवर करेंगे अंडर क्लासिकल मैकेनिक्स। ठीक है, अब क्लासिकल मैकेनिक्स के दो पार्ट्स हम बेसिकली डील करेंगे। पहला पार्ट है Kinematics और दूसरा पार्ट है डायनामिक्स। Kinematics में हम डील करेंगे मोशन ऑफ बॉडीज के बारे में without undergoing into their cause. हम उससे मतलब नहीं है कि किस वजह से मोशन हो रहा है, हम सिर्फ और सिर्फ मोशन की स्टडी करेंगे। ठीक है, डायनामिक्स में हम मोशन के भी बारे में बात करेंगे और उनके कॉज के बारे में भी बात करेंगे। तो अब बात करते हैं सर मोशन किस टाइप का हो सकता है। तो मैंने कहा मोशन आप अगर क्लासीफाई करें तो ब्रॉडली आपका तीन टाइप का मोशन हो सकता है। ठीक है, पहला है ट्रांसलेटरी मोशन, दूसरा रोटेटरी मोशन, तीसरा वाइब्रेशनल मोशन, या इन तीनों का कोई कॉम्बिनेशन। ठीक, चलो एक जरा वीडियो देखते हैं, आपको समझ में आएगा इस सिमुलेशन से कि मोशन किस टाइप के हैं। पहला आपका ट्रांसलेटरी मोशन है, दूसरा रोटेटरी और तीसरा vibratory, to and fro motion हो रहा है। ठीक है, हो सकता है तीनों का कॉम्बिनेशन भी हो, चलो देखते हैं। या फिर अगर आप क्लासीफाई कर रहे हैं तो वन डी में one dimensional motion, two dimensional या फिर थ्री डायमेंशनल मोशन भी कर सकते हैं। फिलहाल इस पार्ट के लिए हम अपना फोकस अभी रखेंगे वन डायमेंशनल मोशन पर। ठीक है, इसके बाद हम टू डायमेंशनल पर आएंगे और थ्री डायमेंशनल पर आएंगे, जिनका application और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। ठीक है, तो इस सेक्शन में आपका इतना ही। नेक्स्ट सेक्शन में हम बात करेंगे फ्रेम ऑफ रेफरेंस की और उनके application की हम और बात करेंगे।